मैं हूँ आपके साथ इंशान नेशनल डूर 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 पर आप सभी का बाद बाद स्वागत है बता देए खबर उत्तर परदेश के फिरोजबाद जिसमें छेतर के लगबग 125 नागरिकों ने बढच्वण कर हिस्ता लिया एवं अपने परिवारी जनों की निश्चुल्क जाज कराकर अपने एवं उनके स्वास्थे के प्रती जानकारी प्राप्त की सभी नागरिकों ने खाटुश्याम परिवार मंडल एवं मंदेर ट्रस्ट के इस सरहनिय कारे की भरपूर प्रिशंसा की एवं खाटुश्याम बाबा के प्रती अपनी श्रद्ध व्यक्त की खाटुश्याम परिवार मंडल के सच्चिव आशिश अगरवाल ने बताया कि मंडल एवम प्रस्ट द्वारा ये गतिविधी लगतार 17 अप्रेल से लगतार चल रही है एवम आगामी 30 अप्रेल 2022 तक नगर के अलग अलग शेत्र में प्रति दिन निशुल कायजू की जाएगी फिरो जबास से रिशी परिवार मंडल खाटुशन परवार ट्रस्ट की तरब से निशुल ट्यम्प लगाया रहा है दरांग प्रंदर तारिक से लेकिं 30 अप्रेल लगता अलग अलग ओल लोग है आज की तारिक में गुजन एंकलिम में यहां पर लगाया रहा है सुबह शे से नोब पटाया में इसका जैकि तरस्ट शाट लगता आई है और प्रति दिन लगबग सो लोगों के जाचे यहां में विसल्ट हो रही है इसमें टीम जाचे हम लोग खुरी कर बारे हैं रेम्रेट के लेप के सायोग से उसमें प्रीट नाइंड, पॉलस्ट्रोफ और ब्लट्सरोवाट यह तिनों जाचे हो रही है सब्सक्राइब और करेंगे जाचे हम लोग इक गतविदी का आवेजन कर रहे हैं जो फिरोज़ाब में एक 17 अपरेल से लगातार 30 अपरेल तक जारी रही गी जिसमें हम लोग रेंबेक्सी पैथलोजी के द्वारा फिरोजवाद में तीन टेस्ट ब्लट के निशुल के दिये जा रहे हैं जिसमें आपका शुगर रेंडम, कलेस्ट्रॉल और किडिनी जो की क्रेटिनान की नाम से जना जाता है यह तीनों जाज हम निशुल कराए जा रहे हैं और शेहर में अलग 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 अईवजित किया जा रहा है एक कैम आज अपने फिरोजावाद शेहर के फिरोजावाद शेतर में गुंजन एल्टलेव जो रेलिडेंशन सुसाइटी है मतरण नगर में वहाँ पर यह कैम आज आज आज़ित किया गिया जिसमें लगवग शेतर के 125 लोगों ने बढ़ चार कर रिस्सा लिया अपने और अपने परवारी जनों का स्वास्त जांच के लिए उन्होंने निश्वल के रत्त जांच कराई और अपने और अपने परवार के स्वास्त की जानकारी भी ली तता इसके साथ साथ उन्होंने खाडू शाम परवार मंदल की और मंदल ट्रस्ट की बरपूर सराना क और हम लोगों को आशिरवात दिया कि इसी तरह की कार्ले और गत्वीदियां हमारे मंदल ट्रस्ट के दौरा आगे लगातर होती रहें